पंजाब नेशनल बैंक में हुए 13,500 करोड़ रुपए के घोटालों के आरोपी Mehul Choksi का नाम interpol ने रेड कॉर्नर नोटिस डेटाबेस से हटा दिया है। interpol ने 2018 में चौकसी के खिलाफ Red Notice जारी किया था। बता दें कि Red Notice किसी वांटेड अपराधी के लिए जारी किया जाता है ताकि दुनिया भर की पुलिस को उसकी अपराधों की जानकारी हो सके। रेड कॉर्नर नोटिस के जरिए पकड़े गए अपराधी को उस देश में वापस भेज दिया जाता है जहां उसने अपराध किया होता है। पर आखिर Red Notice हटाया क्यों गया? दरअसल Red Notice हटाने के लिए चौकसी की ओर से interpol में याचिका दायर हुई थी। इसमें उसने दावा किया है कि 2021 में भारतीय जांच एजेंसियों उसका अपहरण कर लिया था और डोमिनिका ले गए थे। इसी वजह से interpol ने उसके खिलाफ Red Notice को हटाने का फैसला लिया है। ऐसे में अब Red Notice डेटाबेस से Mehul Choksi का नाम हटाने का मतलब है कि अब वो फिर से दुनिया भर में ट्रैवल कर सकता है। कुल मिलाकर अब चौकसी भले ही भारत के लिए वांटेड अपराधी हो, लेकिन दुनिया के लिए वो आम नागरिक ही बन गया है।